Welcome back to ZENSTUDY. तो पिछली वीडियो में हमने बात की थी HISTORY के क्लासिफिकेशन के बारे में, तो फटाफट से एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं। तो Historical Time Period को मोटे-मोटे तौर पर हम प्री HISTORY, प्रोटो HISTORY और HISTORY में कैटेगराइज करते हैं। देन मैंने आपको बताया था कि प्री HISTORY भी कैसे तीन सब कैटेगरीज हैं, जैसे पैलियो, मीजो और न्यूलिथिक पीरियड। फिर मैंने आपको बताया था कि प्रोटो HISTORY एक ट्रांजिशन पीरियड है between pre history and history. अब हम आ जाते हैं हमारी थर्ड कैटेगरी पे, दैट इज HISTORY. तो on the basis of social and political formations हम HISTORY को फर्दर सब कैटेगराइज करते हैं एंशिएंट, मिडीवल और मॉडर्न पीरियड में। तो आज हम डील करने वाले हैं ANCIENT INDIA के बारे में। ANCIENT INDIA जो कि हमारा रफली सिक्स सेंचुरी बीसी से सेवन फिफ्टी एडी तक लास्ट करता है, यानी कि तेरह सौ से चौदह सौ साल। सो ANCIENT INDIA यानी कि प्राचीन भारत की शुरुआत हो जाती है सिक्स सेंचुरी बीसी से, जब हमें देखने को मिलता है कि क्या कि जो कुछ बिलीफ सिस्टम है वो एक कंक्रीट शेप ले लेते हैं, जैसे कि ब्राह्मणिकल बिलीफ सिस्टम। ये वही टाइम है जब कुछ सोशियो फिलोसॉफिकल मूवमेंट आगे चल के बिलीफ सिस्टम बन जाते हैं, जैसे कि बुद्धिज्म, जैनिज्म। ये वही टाइम है जब एक ट्राइबल बेस्ड सोसाइटी से किंगडम बेस्ड सोसाइटी में ट्रांजिशन होता है। ये वही टाइम है जब कई बड़े-बड़े, अ, जो कई बड़े-बड़े स्टेट्स का फॉर्मेशन होता है, सिटी स्टेट्स का फॉर्मेशन होता है, जिनमें से सोलह महाजनपद अहम होते हैं, हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, पावरफुल बन जाते हैं वो। इन सोलह महाजनपद, अ, ये जो सोलह महाजनपद है वो नींव रखते हैं किसकी, सेकंड अर्बनाइजेशन की। अगर आपको याद हो तो जो फर्स्ट अर्बनाइजेशन है हम किसके लिए यूज़ करते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन के लिए। तो इन सोलह के सोलह जो महाजनपदों में सबसे पावरफुल जो होता है वो होता है मगध, जो कि आज हमारा बिहार में पड़ता है। तो मगध की जो कैपिटल होती है पाटलिपुत्र, उसको सेंटर बना के मौर्य और गुप्ता जैसी डायनेस्टीज रूल करती है काफ़ी लंबे टाइम तक। अब सेकंड अर्बनाइजेशन के फ्लरिश होने के पीछे जो एक सबसे बड़ा जो, अ, इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वो होता है आयरन का यूज़। आयरन के यूज़ के चलते एग्रीकल्चर में बहुत बड़े लेवल पे एक्सपेंशन होता है। साथ ही साथ इसके अलावा हमें क्या देखने को मिलता है, ट्रेड में बढ़ोतरी, ट्रेड में ग्रोथ देखने को मिलती है एग्रीकल्चरल सरप्लस के चलते। इसी के साथ जो कई सारे जो टाउन्स हैं वो कमर्शियल सेंटर्स बन के उभरते हैं। इसके बाद हम आ जाते हैं हमारा जो, अ, एक, एक जो किंगडम थी जो मगध और उसके आसपास के इलाकों, इलाकों तक सीमित थी, वो अब बन के क्या अब एक बहुत पैन इंडियन कैरेक्टर ले लेती है under the rule of Mauryas. So Mauryan, uh, under the rule of Mauryas and rulers like ChandraguptaMaurya and Ashoka. उसके बाद हम आ जाते हैं हमारे पोस्ट मौर्यन पीरियड पे, जहां पर हमें art, architecture, uh, philosophy, uh, coin production में ग्रोथ देखने को मिलती है। साथ ही साथ वेस्ट एशिया से एंट्री होती है कुछ ट्राइब्स की जो इंडिया में आके एक हाइब्रिड कल्चर का, अ, फॉर्मेशन करते हैं। अगर मैं कुछ एग्जांपल्स की बात करूं तो इंडो ग्रीक्स, बैक्ट्रियंस, पा-, पार्थियंस, स्काइथियंस, शाकाज, कुशानाज, ये कुछ ट्राइब्स है जो कि इंडिया में आके रूल करती हैं पोस्ट मौर्यन पीरियड में। उसके बाद हम आ जाते हैं, ये तो हमारे हो गई नॉर्थ इंडिया की बात, उसके बाद हम आ जाते हैं साउथ इंडिया की, to be more precise Deccan area की। डेक्कन एरिया जो आज का हमारा आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना होता है, उस पर इस्टेब्लिश होता है सातवाहन डायनेस्टी का रूल। सातवाहन डायनेस्टी एक कल्चरल ब्रिज के तौर पे एक्ट करती है between North India and South India. अब ये हमने पोस्ट, पोस्ट मौर्यन पीरियड की बात कर ली। अब हम आ, आ, जो अगली हम पढ़ने वाले हैं वो है गुप्ता एम्पायर, जो कि हमारा फोर्थ फिफ्थ एडी। अब इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, जो, अ, मौर्यन एम्पायर की बात हो रही है वो थर्ड फोर्थ सेंचुरी बीसी में बात हो रही है, पर अगर जो गुप्ता एम्पायर की बात हो रही है वो फोर्थ फिफ्थ सेंचुरी एडी में बात हो रही है, जो, जो कि अगर मैं देखूं इन दोनों डायनेस्टीज के रूल के बीच में करीबन 600 से 700 साल का लैग है। सो गुप्ता एम्पायर के कुछ प्रोमिनेंट रूलर्स की बात करूं तो चंद्रगुप्त वन, चंद्रगुप्त सेकंड, समुद्रगुप्त, ये क्या है हमारे कुछ प्रोमिनेंट रूलर्स हैं। किस, किस एम्पायर के? गुप्ता एम्पायर के। एक और जो इंपॉर्टेंट बात है, जो गुप्ता एम्पायर का जो टाइम पीरियड है उसको हम क्या कहते हैं? गोल्डन एज ऑफ इंडिया। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये वही टाइम है जब हमारा जो कल्चरल डोमेन्स है जैसे art, architecture, philosophy, literature, gold coin का प्रोडक्शन एक लार्ज लेवल, लार्ज स्केल पर होता है। तो ये सारी जो एरिया है हमें उसमें ग्रोथ देखने को मिलती है, इसलिए हम गुप्ता एम्पायर वाला जो टाइम है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं गोल्डन एज ऑफ इंडिया। अब after the decline of Guptas, अब आ जाते हैं हम सेवन सेंचुरी एडी में। सेवन सेंचुरी एडी, एडी में स्टार्ट हो जाता है हमारा हर्षवर्धन पीरियड, जो कि यूपी में जो लोकेटेड है कन्नौ, कन्नौज, कन्नौज जगह को अपनी कैपिटल बना के पुष्यभूति डायनेस्टी जिससे हर्षवर्धन बिलोंग करते हैं वो रूल करते हैं करीबन 40 से 50 साल तक, सेवन सेंचुरी एडी टू सेवन फिफ्टी एडी तक। तो ये हमारा हमने कवर कर लिया पूरा फ्रॉम सिक्स सेंचुरी बीसी से लेकर सेवन फिफ्टी एडी तक का टाइम पीरियड, जो कि हमारा ANCIENT INDIA बनाता है। इसके बाद हमारा जो शुरू हो जाता है वो होता है मिडिवल पीरियड स्टार्ट हो जाता है, जो कि हम अगली वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। Thank you.